नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आयुष और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hudco के बारे में, जिसका नाम अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो housing and urban development corporation limited है। तो ये जो कंपनी है दोस्तों Hudco, ये लॉन्ग टर्म फाइनेंस करती है कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स को, जो कि रेसिडेंशियल पर्पस के लिए भी हो सकते हैं या अर्बन डेवलपमेंट पर्पस के लिए भी हो सकते हैं। तो एक लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग कंपनी है जो कि कंस्ट्रक्शन पे मेनली फोकस्ड है और ये एक government of India owned company है। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इस स्टॉक के पास रिटर्न्स के बारे में। इसके बाद हम देखेंगे इसके फाइनेंशियल एनालिसिस को, हम देखेंगे रेवेन्यूज़ कैसे हैं, प्रॉफिट्स कैसे हैं, फिर हम एक छोटी सी नज़र इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न पे डालेंगे और हम देखेंगे इसकी रिसेंट न्यूज़ और उसका इम्पैक्ट जानेंगे इस स्टॉक पे कि भाई रिसेंट न्यूज़ से स्टॉक पे क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है। एक छोटा सा चार्ट एनालिसिस करेंगे हम और जानेंगे कि भाई अभी बाय, होल्ड, सेल इन तीनों में से हमारी पोजीशन क्या होनी चाहिए। तो दोस्तों प्लीज़ लाइक करिएगा इस वीडियो को और सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं की मैट्रिक्स की स्टॉक के। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पी रेशो है वो 5.23 का है और जो सेक्टर का पी रेशो है दोस्तों वो 28.21 का है। यहाँ से आप समझ सकते हैं कि स्टॉक का अंडर वैल्यूएशन कितना ज़्यादा है। सिर्फ 5 का पीई रेशो है और ये एक स्मॉल कैप स्टॉक है जिसका मार्केट कैप 8,900 करोड़ से थोड़ा सा ज़्यादा है। अगर हम बात करें इसके सेक्टर की तो स्पेशलाइज्ड फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है और price to book value ratio भी 0.72 का है। डिविडेंड यील्ड भी अच्छा है 6.93 का। तो ये सारी चीज़ें दिखा रही है कि स्टॉक जो है वो आपका अंडर वैल्यूड है और साथ साथ बढ़िया भी परफॉर्म करता है। ये हम पता कर लेते हैं फाइनेंशियल ट्रेंड को देख के। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फाइनेंशियल ट्रेंड में जो रेवेन्यूज़ हैं वो 2017 से 2020 के बीच में बढ़े हैं और अगर हम प्रॉफिट्स की बात करें तो प्रॉफिट्स भी काफ़ी अच्छे से बढ़े हैं। प्रॉफिट्स की स्पीड इतनी ज़्यादा नहीं है लेकिन प्रॉफिट्स में भी अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिली है। तो एक अंडर वैल्यूड कंपनी है Hudco, जिसका फाइनेंशियल ट्रेंड भी अच्छा है, जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है। अब अगर हम बात करें इसकी न्यूज़ के बारे में तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि भाई यहाँ पे लिखा है कि जो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट है वो रेस करने वाली है 2900 करोड़ Hudco से गंगा एक्सप्रेस वे के लिए, जो कि एक 628 किलोमीटर का इनका प्रोजेक्ट है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो इसकी फाइनेंसिंग है वो Hudco कर रही है। अब इसकी जो एस्टिमेटेड कॉस्ट है इस प्रोजेक्ट की वो 36,000 है, लेकिन Hudco जो है वो 2,900 करोड़ देगी और ये जो अमाउंट है वो यूज़ किया जाएगा यूपी की गवर्नमेंट जो यूज़ करेगी इस अमाउंट को, वो इस इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में ज़मीन खरीदने के लिए यूज़ करेगी। तो मैं यहाँ पे आपको ये न्यूज़ इसलिए दिखा रहा था दोस्तों इससे आप समझिए कि भाई ये जो फाइनेंसिंग दे रही है किसको दे रही है। अब यूपी की गवर्नमेंट को दे रही है तो इसके जो डिफ़ॉल्ट करने के चांसेस हैं वो कितने कम होंगे। तो ये जो न्यूज़ है दोस्तों ये 30 जून 2020 की है, आज से मान लीजिए 6 से 7 महीने तो ज़्यादा पुरानी होगी ही। अब इतनी पुरानी न्यूज़ मैंने आपको इसलिए बताई ताकि आप समझ सकें कि जो इसकी लोन बुक है वो कितनी स्ट्रॉन्ग है। मतलब डिफ़ॉल्ट की प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम होगी अगर ऐसे लोगों को ये लोन देगी Hudco कंपनी। अब अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो जो प्रमोटर है वो 89.80% की होल्डिंग रखे हैं, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है। बाकी म्यूचुअल फंड्स की भी होल्डिंग कम है, D I Is, F I Is, retail investors की जो होल्डिंग है वो 7% के आसपास है। लेकिन म्यूचुअल फंड्स और जो भी बड़े इन्वेस्टर्स हैं उनकी जो पैसा है वो काफ़ी कम लगा है दोस्तों। पास्ट रिटर्न्स की अगर हम बात करें तो वन डे में जो रिटर्न्स हैं वो minus three point one four percent negative है। वन वीक में अगर हम रिटर्न्स देखें तो टू परसेंट पॉजिटिव रिटर्न्स हैं स्टॉक के। अगर हम वन मंथ की बात करें तो स्टॉक के रिटर्न्स जो हैं वो eleven point seven five percent है, यानी कि जो मोमेंटम है स्टॉक का वो पॉजिटिव होता हुआ दिख रहा है। अगर हम बात करें वन ईयर की तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि eight point seven five percent के रिटर्न्स दिए हैं, उसमें भी पॉजिटिव है। लेकिन अगर हम बात करें पाँच सालों की दोस्तों तो जो स्टोरी है वो इतनी अच्छी नहीं दिख रही, क्योंकि पाँच साल में जो रिटर्न्स हैं वो अड़तीस परसेंट डाउन है दोस्तों। और ये जो स्टॉक था दोस्तों ये 2018 में लिस्ट हुआ था जब इसका प्राइस सेवेंटी नाइन रुपीज़ था, और अभी जो इसका प्राइस है वो काफ़ी कम है, चालीस रुपये के आसपास है। अब हम Hudco के एक बार चार्ट्स में देख लेते हैं कि भाई अभी इसमें कोई अपॉर्चुनिटी है कि नहीं। तो दोस्तों अभी जो करंटली इसका स्टॉक ट्रेडिंग प्राइस है वो फोर्टी सेवन रुपीज़ है, और अगर मैं बात करूँ इसके रेजिस्टेंस की तो एक जो लेवल है वो 44 के आसपास है इसका लेवल रेजिस्टेंस का, और जो दूसरा लेवल है वो 47 के आसपास है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो रेजिस्टेंस है वो काफ़ी तगड़ा है, और स्टॉक जो है वो दो सालों से चालीस रुपये के फोर्टी फाइव रुपीज़ के ऊपर नहीं गया था। लेकिन अभी जो है इसने एक ब्रेकआउट देने की कोशिश करी थी जिसमें हाई बनाया था इसने फिफ्टी वन रुपीज़ का, लेकिन जो क्लोजिंग प्राइस थी वो वापस से फोर्टी सिक्स रुपीज़ हो गई, यानी कि फोर्टी सेवन रुपीज़ से नीचे ही ये स्टॉक जो है वो ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों जब तक ये फोर्टी सेवन रुपीज़ का जो लेवल है वो टूट नहीं जाता, मेरे ख्याल से इसमें कोई बाइंग नहीं बनती है। भले ही ये कितना भी सस्ता स्टॉक हो, लेकिन मेरे ख्याल से अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए इसको बाय कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि अभी इसमें कोई बाइंग बनती है टेक्निकली, लेकिन फंडामेंटली स्टॉक सस्ता है तो आप खरीद सकते हैं। और अगर हम बात करें इसके सपोर्ट की तो इसका सपोर्ट जो है दोस्तों वो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के आसपास है। तो अगर आपको ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के आसपास ये स्टॉक मिल जाए तो, तो बहुत बेस्ट होगा। और अगर आपके पास ये स्टॉक रखा हुआ है तो आप इसको डेफिनेटली होल्ड करिए, क्योंकि कंपनी आपको बहुत कम वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। थोड़ा सा अगर आप लॉन्ग टर्म रुकेंगे तो अच्छे रिटर्न्स आपको मिल सकते हैं, लेकिन अगर शॉर्ट टर्म की बात करें तो फोर्टी सेवन रुपीज़ का रेजिस्टेंस लेवल टूटना काफ़ी ज़रूरी है।
ऊपर की तरफ जाने के लिए। तो दोस्तों ये था आज का छोटा सा एनालिसिस Hudco के ऊपर। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, ऐसे सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को। And thank you for watching this video.